Hello everyone, welcome to Cube Education. और आज की वीडियो में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के मैथमेटिक्स का syllabus SECOND TERM का, जो कि अभी बच्चों के होंगे, जो सेकंड टर्म आपके मार्च में होंगे, हम उसमें मैथमेटिक्स का सिलेबस डिस्कस करेंगे आज, ठीक है, इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपके बच्चों टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास के बच्चों का भी फर्स्ट टर्म के एग्जाम कंप्लीट हुए हैं। आज फिफ्टीन ऑफ दिसंबर है, तो आज बच्चों के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं फर्स्ट टर्म के, कॉमर्स के बच्चों के। अभी साइंस के बच्चों के एग्जाम रह रहे हैं, ठीक है। तो जो आपका सेकंड टर्म का मैथमेटिक्स का सिलेबस है, ये आपका ट्वेल्थ क्लास का, इसका ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू जो आपका सेशन है, और ये मैथमेटिक्स के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये टर्म टू का सिलेबस है आपका, टर्म टू जो टर्म टू में जो आपका सिलेबस आएगा, ठीक है। तो अब ये मैक्सिमम कितने मार्क्स का है बेटा, फोर्टी मार्क्स का। जैसे अभी आपका फर्स्ट टर्म हुआ था फोर्टी मार्क्स का, बट उसमें एमसीक्यू थे, ठीक है। बट इसमें आपके जैसे क्वेश्चन आएंगे पूरे, उसमें आपको सॉल्व करने होंगे पूरे, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे इसमें जो यूनिट्स है वो कौन कौन सी है, थर्ड यूनिट, फिफ्थ, फिर आपकी फोर्थ यूनिट है और ये सिक्स यूनिट है। तो जो ये आपके यूनिट्स बचे हुए हैं, इनमें यूनिट्स के अंदर कौन कौन से चैप्टर है आपके, ठीक है। जैसे कि इसमें पहला कैलकुलस है, ये यूनिट आपकी, फिर vector, vectors and three D geometry जो है आपकी थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री, ये आपके एक यूनिट है। इसके बाद प्रोबेबिलिटी, ये एक यूनिट है। तो इन यूनिट्स में कितने कितने चैप्टर हैं वो आपको देखने, आगे देखेंगे हम, ठीक है। तो इसमें आपके जो मार्क्स देखो बच्चों, ये 18 मार्क्स का जो आपका कैलकुलस जो पार्ट बचा हुआ है, अभी आपका कैलकुलस का जो आ, कुछ पार्ट्स थे जो आपने फर्स्ट टर्म में पढ़ लिया, जैसे चैप्टर नंबर फाइव और सिक्स पढ़ लिया आपने, कॉन्टिन्यूटी एंड डेरिवेटिव, और आपने इसके बाद एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ा था, वो कैलकुलस के अंदर ही आता है। तो उसके जो बचे हुए पार्ट है वो आप सेकंड टर्म में पढ़ोगे। फिर इसके बाद आपका आएगा vector and three dimensional geometry, ये फोर्टीन मार्क्स का हो जाएगा आपका। प्रोबेबिलिटी ये आपका एट मार्क्स के, तो ये तीनों मिला के आपके हो जाएंगे फोर्टी मार्क्स। फिर आपके इंटरनल असेसमेंट जो आपके लगेंगे उसके टेन मार्क्स के, फिर टोटल हो जाएंगे फिफ्टी मार्क्स। तो इस तरह से आपका जो फर्स्ट टर्म है, अभी आपने फर्स्ट टर्म दिया था उसमें आप फोर्टी मार्क्स का अभी एग्जाम दिया है, टेन मार्क्स इंटरनल लगेंगे तो वो हो जाएगा फिफ्टी का, उसमें आपको मार्क्स मिलेंगे अभी जो भी मार्क्स मिलेंगे आपको। फिर सेकंड टर्म जो वो होगा वो भी कैसे है, वही फोर्टी, फिर प्लस आपका टेन, टोटल मिला के हो जाएंगे फिफ्टी। इस तरह से आपको पूरे हंड्रेड में से रिजल्ट मिलेगा, जो आपका मिलेगा हंड्रेड में से रिजल्ट आएगा अगर एग्जाम होते हैं सेकेंड टर्म के, ठीक है। तो ये आपके क्या था, यूनिट्स हैं। अब यूनिट्स में कौन कौन से चैप्टर हैं वो देखते हैं। ये आपके यूनिट वाइड डिवाइड है चैप्टर ये। तो देखो जैसे कि कैलकुलस, कैलकुलस में क्या बचा है आपका, इंटीग्रल्स बचा हुआ है, चैप्टर नंबर सेवन है, ये सेकंड बुक के अंदर आता है, ये आपकी सेकंड बुक होगी। फिर आपकी है एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स, ये चैप्टर एट है, और ये डिफरेंशियल इक्वेशन, ये भी क्या है आपकी यूनिट कैलकुलस के अंदर आती है। अब ये ध्यान देना, इसमें जिन बच्चों को डेरिवेटिव आती होगी वो इंटीग्रेशन करने में इजी है। अब जिन बच्चों को इंटीग्रेशन आएगा वो ये दोनों चैप्टर इजीली कर लेंगे। मतलब ये दोनों जो चैप्टर हैं एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स और ये डिफरेंशियल इक्वेशन, ये दोनों के दोनों इंटीग्रेशन पे बेस्ड है। अगर आपको इंटीग्रेशन अच्छे से आ जाएगी तो ये दोनों चैप्टर आप ईजिली कर लोगे। तो आपको चैप्टर सेवन बहुत अच्छे से करना होगा जिससे एट और नाइन में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसके बाद अगला चैप्टर क्या है, यूनिट क्या था, vectors and three dimensional geometry. तो इसके अंदर दो चैप्टर है, एक तो वेक्टर, इसमें बेसिक वेक्टर के आपके बारे में पढ़ोगे, कैसे वेक्टर को ऐड करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, इसमें वो सीखोगे आप।
और फिर इसमें है थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री, इसमें आप थ्री डी ज्योमेट्री के फार्मूलेज होते हैं वो डिस्कस करेंगे इसके अंदर। तो उसके अंदर चैप्टर नंबर टेन आएगा, चैप्टर नंबर इलेवन आएगा। तो जो नेक्स्ट यूनिट थी उसमें चैप्टर नंबर टेन और इलेवन, और चैप्टर नंबर टू आप जो ट्वेल्व है, चैप्टर नंबर ट्वेल्व है, ये ऑलरेडी आपका फर्स्ट टर्म के अंदर आ चुका है, तो अब नहीं आएगा ये, ठीक है। अब आपका बस खाली प्रोबेबिलिटी जो यूनिट है थर्टीन चैप्टर जो बचा हुआ है वो आएगा। अब इसमें आप थ्योरम्स पढ़ोगे और इसमें भी कुछ टॉपिक डिलीट है, तो मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा इनके लिए जिसके अंदर कौन कौन से टॉपिक डिलीटेड हैं इन चैप्टर में से। तो इसमें खाली हम ये डिस्कस करने थे कि कौन कौन से चैप्टर आएंगे और कितने मार्क्स का है। अच्छा, अब एक बार मार्किंग स्कीम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आपने देखा कि ये कैलकुलस है, कैलकुलस आपका कितने मार्क्स का है यहाँ पर एटीन मार्क्स का है। तो मतलब ये तीन चैप्टर, अगर आप ये देखोगे ये तीन चैप्टर, ये तीनों चैप्टर मिलके आपके एटीन मार्क्स का एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो इनका जो वेटेज है वो है एटीन मार्क्स का, ठीक है। अगर आप नेक्स्ट देखोगे वो फोर्टीन मार्क्स का था, फोर्टीन मार्क्स का किसका है, वेक्टर और थ्री डी, मतलब ये दो चैप्टर आपके, ये दो चैप्टर आपके कितने मार्क्स के आएंगे, फोर्टीन मार्क्स के आ जाएंगे। ये दो चैप्टर मिलके आपके फोर्टीन मार्क्स का आएगा। और जो प्रोबेबिलिटी है आपका, प्रोबेबिलिटी देखोगे बेटा एट मार्क्स का है, ये अगर आप देखोगे प्रोबेबिलिटी ये एट मार्क्स की है, ये आपका एट मार्क्स में आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपका एटीन, फोर्टीन और एट हो गया, तो ये हो गया आपका फोर्टी। तो फोर्टी मार्क्स आपके इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं किसमें, सेकंड टर्म में। सेकंड टर्म में क्या क्या है, इंटीग्रल्स है, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स है, इसे ए ओ आई भी बोल देते हैं, जैसे उसे ए ओ डी बोलते थे चैप्टर सिक्स को। और ये है डिफरेंशियल इक्वेशन, ये तीनों मिला के एटीन मार्क्स। फिर वेक्टर और थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री बेटा फोर्टीन मार्क्स, और प्रोबेबिलिटी आपकी एट मार्क्स। तो ये जो चैप्टर्स हैं ये आपके फोर्टी मार्क्स का आएंगे। अच्छा, इंटरनल असेसमेंट देख लेते हैं। इंटरनल असेसमेंट क्या है, देखो इंटरनल असेसमेंट में दो ही चीज़ें हैं। एक तो जो पीरियोडिक टेस्ट आपके हो रहे हैं, जो अब होंगे सेकंड टर्म में जो होंगे, ठीक है, उसके आपके फाइव मार्क्स लगेंगे। फिर जो मैथमेटिक मैथमेटिक्स की एक्टिविटी फाइल बनेगी और उसमें आपके एक्टिविटी फाइल रिकॉर्ड इसमें टर्म के टर्म वाइज जो असेसमेंट होंगे वो भी होगा। और एक वाइवा होता है, जब फाइल सबमिट कराते हैं तो वहाँ वाइवा एक दो क्वेश्चन पुट ऑफ करते हैं जो फाइल से रिलेटेड होती है, वो फाइव क्वेश्चन फाइव मार्क्स का वो हो जाएगा दोनों मिलाकर। तो इस तरह से टेन मार्क्स की आपकी क्या हो जाएगी, इंटरनल असेसमेंट हो जाएगी। तो ये हो गया टेन मार्क्स। और जो मैंने आपको बताया ये है आपके फोर्टी मार्क्स। ये आपके सिलेबस है सेकंड टर्म का। तो जो बच्चे अभी इनके एग्जाम कंप्लीट हुए हैं वो इसे नोट कर लें बच्चे इनको सिलेबस को, कि जिससे आपको पता रहे कि सेकंड टर्म में जो चैप्टर वाइज वेटेज है वो कितनी है, ठीक है। और जो भी आपके जो ट्वेल्थ क्लास में स्टूडेंट्स हैं, जो आपके फ्रेंड्स हैं, उनके साथ शेयर करें, जिससे ये उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि जो चैप्टर आने वाले हैं उसमें कितनी वेटेज है, ठीक है। तो ये थी आपकी यूनिट्स और ये थे आपके चैप्टर्स मार्किंग विद मार्क्स, और ये आपकी क्या है, इंटरनल असेसमेंट है, ठीक है। तो बच्चों इस तरह से आप इसके सारे ये नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो नोट कर लेना, ठीक है। और मैं इसके जो भी अब जो चैप्टर वाइज मैं आपको इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो प्रोवाइड करता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं तब तक के लिए अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।